हेलो स्टूडेंट्स, मैं ओम प्रकाश सारण और आज डिस्कस करेंगे अपन पंच नंबर 10 और उस पंच नंबर 10 में है Chemical Equilibrium और Ionic Equilibrium. काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है फिजिकल केमिस्ट्री के और काफ़ी कॉन्सेप्चुअल चीज़ें इसके अंदर आप देखोगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, for the reaction carbon solid plus CO2 से 2CO बन रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड, और इसका केपी दे रखा है प्रेशर पे equilibrium constant 63 atm at 1000 kelvin. If at equilibrium कितना दे रखा है, PCO किसके इक्वल होगा, 10 PCO2 के equal, then the total pressure of gas at equilibrium, यानी गैस का टोटल प्रेशर आपको निकालना है। तो देखो बच्चों क्या करेंगे, सबसे पहले इसका केपी आप फाइंड आउट करो। तो केपी इक्वल टू क्या होता है, प्रोडक्ट का पार्शियल प्रेशर। तो प्रोडक्ट क्या है इसके अंदर, CO, तो PCO का स्क्वायर, क्योंकि इसका कोफिशिएंट कितना दे रखा है आपको 2, तो वो कहां पे चला जाएगा पावर में, अपॉन रिएक्टेंट का पार्शियल प्रेशर। तो देखो ये सॉलिड है तो इसका कोई पार्शियल प्रेशर नहीं होता है, तो गैस का पार्शियल प्रेशर होता है तो PCO2। ये हो गया केपी एट कांस्टेंट प्रेशर पे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। अब देखो केपी कितना देर का आपको 63 इक्वल टू PCO, PCO किसके बराबर हो, 10 PCO2 के बराबर है, तो आप यहाँ पे पुट कर सकते हो 10 PCO2 का स्क्वायर अपॉन PCO2। तो देखो इसके स्क्वायर को आप ओपन करोगे तो कितना आएगा, 100 PCO2 का स्क्वायर अपॉन PCO2। तो देखो एक PCO2 से एक PCO2 cancel out हो जाएगा तो कितना बचेगा PCO2, और PCO2 किसके बराबर हो जाएगा 63 अपॉन 100, तो ये हो जाएगा 0.63 ATM के इक्वल हो जाएगा। ये तो आ गया CO2 का। और CO का पार्शियल प्रेशर क्या है, तो we know that PCO is equal to कितना है, 10 PCO2, 10 into 0.63, तो ये कितना हो जाएगा 6.3 ATM। अब आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, इक्विलिब्रियम पे टोटल प्रेशर पूछा है, तो टोटल प्रेशर क्या हो जाएगा, P total equal to CO का पार्शियल प्रेशर प्लस PCO2 का पार्शियल प्रेशर। तो देखो CO का पार्शियल प्रेशर क्या हो गया 6.3 प्लस CO2 का पार्शियल प्रेशर आपने कैलकुलेट कर लिया 0.63, तो ये आएगा 6.93 ATM। ये टोटल प्रेशर हो जाएगा एट इक्विलिब्रियम पे। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन में दे रखा है, सेकंड ऑप्शन में, तो सेकंड ऑप्शन is correct. ठीक है बच्चों, आ गया समझ में। Next question, In a 500 ml capacity vessel CO and Cl2 are mixed to form COCl2, यानी CO और Cl2 आपस में मिक्स होने के बाद में क्या बना रहे हैं, COCl2 बना रहे हैं। At equilibrium it contain 0.2 mole of COCl2, यानी COCl2 के 0.2 मोल ले रखे हैं इक्विलिब्रियम पे और CO and Cl2 के 0.1 मोल ले रखे हैं इक्विलिब्रियम पे। तो पूछा क्या है, the equilibrium constant Kc for the reaction, इस रिएक्शन का आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है। तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट सिर्फ इक्विलिब्रियम पे डिफाइन होगा। तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कैसे लिखोगे आप, ये एट कंसंट्रेशन पे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, तो प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन COCl2 upon reactant की कंसंट्रेशन COCl2। तो इनकी कंसंट्रेशन आप किस में पुट करोगे, मोल पर लीटर में इसकी कंसंट्रेशन पुट करोगे। तो COCl2 की कंसंट्रेशन क्या होगी, और ये concentration in form of molarity, तो COCl2 की कंसंट्रेशन ऊपर मोल पुट करोगे तो मोल कितने COCl2 के 0.2, वॉल्यूम कितना है 500 इंटू, इसको आप लीटर में कन्वर्ट कर लो तो ये कितना हो जाएगा, 2 टाइम्स जाएगा तो 0.4। अगेन CO का कंसंट्रेशन क्या होगा, तो CO का कंसंट्रेशन होगा, इसके मोल कितने हैं 0.1, तो प्रत्येक के 0.1 ले रखे हैं CO और Cl2 के, तो ये हो जाएगा 0.2। ऐसे किसका निकालना है, Cl2 की कंसंट्रेशन, तो Cl2 की कंसंट्रेशन यही आ जाएगा क्योंकि इसके मोल भी वही 0.1 अपॉन 500 इंटू 1000, तो ये भी कितना आ जाएगा 0.2। ये आपके पास कंसंट्रेशन आ गई एट इक्विलिब्रियम पे। अब आप वैल्यू पुट कर दो तो आपके पास इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आ जाएगा। तो COCl2 की वैल्यू क्या है 0.4 अपॉन CO की कितनी है 0.2 इंटू 0.2, तो पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट हो गया, 2 का 4 में 2 टाइम्स जाएगा तो ये कितना आ जाएगा, कैंसिल आउट करोगे तो 10 के इक्वल आ जाएगा। तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट Kc की वैल्यू कितनी आई, 10 आई। तो सेकंड ऑप्शन is correct. चलो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन। तो this is the next question, the equilibrium constant for the reaction HA plus B से BH plus plus A minus is 100। 100 आपको क्या दे रखा है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है। If the rate constant of forward reaction is 10 की पावर 5, यानी कि फॉरवर्ड रिएक्शन का रेट कांस्टेंट दे रखा है, तो उसको आप किससे डिनोट करोगे, के फॉरवर्ड से, 10 की power 5। The rate constant for the backward reaction, यानी फॉरवर्ड रिएक्शन का आपको रेट कांस्टेंट दे रखा है तो बैकवर्ड रिएक्शन का आपको निकालना है। तो आपको पता है we know that equilibrium constant equal to क्या होता है, K forward upon K backward equal to product की कंसंट्रेशन ऊपर। यहाँ पे इसका कोई काम नहीं है, फिर भी इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं जो अपने लास्ट क्वेश्चन में यूज किया था, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। देखो आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है कितना, 100, और फॉरवर्ड रिएक्शन का कांस्टेंट कितना दे रखा है, 10 की पावर 5, और आपको किसका पूछा है, बैकवर्ड रिएक्शन का, यानी केबी क्या है, बैकवर्ड रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। तो केबी इक्वल टू क्या हो जाएगा, 10 की पावर 5 अपॉन 100, तो ये हो जाएगा 10 की पावर 3। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड ऑप्शन is correct. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये देखो question number 4, the value of equilibrium constant for the reaction HI से 1/2 H2 plus 1/2 I2 is 8। ये आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है इस रिएक्शन के लिए। The equilibrium constant for the reaction, इस रिएक्शन के लिए आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा है। तो देखो इस रिएक्शन से आपको ये रिएक्शन कैसे मिलेगी, तो इसको आप कैसे फाइंड आउट करोगे, तो आप चेक करो इस रिएक्शन से ये रिएक्शन कैसे मिलेगी। तो आप क्या करोगे, पहले इस रिएक्शन को रिवर्स करोगे। तो जब इस रिएक्शन को रिवर्स करोगे तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट भी क्या हो जाएगा, इसका रिवर्स हो जाएगा। फिर अगेन आप क्या करोगे, पहले तो उस रिएक्शन को आप रिवर्स करो, तो 1/2 H2 plus 1/2 I2 से HI का फॉर्मेशन हो रहा है। इसको आपने रिवर्स किया तो इसको भी आप क्या कर दो, रिवर्स कर दो, तो 1/8 हो गया। ये इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हो गया। अब आपको क्या करना है, ये रिएक्शन ऑब्टेन करनी है तो आपको कोफिशिएंट 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके वो रिएक्शन आएगी। तो मैं 2 से मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो 2 into 1/2 H2 plus 1/2 I2 into 2HI। तो आपको भी क्या करना है, इस रिएक्शन को 2 से मल्टीप्लाई करना है। तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद में देखो आपके पास वही रिएक्शन आ जाएगी, H2 plus, इसको 2 से मल्टीप्लाई तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो H2 plus I2 से 2HI। तो Chemical Equilibrium के अंदर जो प्रॉपर्टीज ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है उसमें क्या है, अगर आप किसी भी कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करते हो तो उसके पावर में चला जाता है। तो 1/2 1/8 का स्क्वायर, जिस कोफिशिएंट 2 से मल्टीप्लाई किया तो वो इसकी किस में चला गया, पावर में चला जाएगा। तो के इक्विलिब्रियम किसके इक्वल टू हो जाएगा, 1/8 का स्क्वायर, और 1/8 का स्क्वायर कितना होता है, 1/64। तो देखो 1/64 कौन से ऑप्शन में आ रहा है, फोर्थ ऑप्शन, तो फोर्थ ऑप्शन is correct. ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो हर एक कॉन्सेप्ट को इस पंच के अंदर इंक्लूड किया गया है ताकि आपके पूरे बेसिक कंसेप्ट क्या हो जाए, क्लियर हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the dissociation constant for acetic acid and HCN। इन दोनों के आपको डिसोसिएशन कांस्टेंट दे रखे, दोनों के दोनों क्या है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, और दोनों के दोनों क्या है, वीक एसिड है। तो इनको आप क्या करो, लिख लो। एसिडिक एसिड, इसको आप आयनाइज करोगे तो ये किस में आयनाइज होगा, acetate ion plus H plus ion। और HCN को आप क्या करोगे, आयनाइज करोगे तो ये H plus plus CN minus में आयोनाइज होगा। और इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है 1.5 इंटू 10 की पावर माइनस का 5, और इसका दे रखा है 4.5 इंटू 10 की पावर माइनस का 10। दोनों रिएक्शन का आपको डिसोसिएशन कांस्टेंट दे रखे हैं। अब देखो आपको इस रिएक्शन का डिसोसिएशन कांस्टेंट कैलकुलेट करना है, तो इन दोनों रिएक्शन से ये रिएक्शन आप कैसे ऑब्टेन करोगे, तो आप रिएक्शन को देख के आपको पता लग रहा होगा कि इधर CN minus ion है, तो इधर CN minus ion कैसे आएगा, जब रिएक्शन को आप क्या करोगे, रिवर्स करोगे। फिर एसिडिक एसिड, तो पहले रिएक्शन में आप कोई चेंज नहीं करोगे। तो देखो ये रिएक्शन आपको कैसे मिलेगी, इसको आपको रिवर्स कर दो, तो रिवर्स करोगे तो क्या आएगा, CN minus ion, इसको एज it is रखना है, CH3COH, ये इससे क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो गया जब इसको रिवर्स करोगे तो ये हो गया एसिटेट आयन और HCN। ठीक है, अब देखो इन दोनों से आपने ये रिएक्शन ऑब्टेन की, तो इस रिएक्शन को आपने क्या किया, रिवर्स, तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट भी क्या आ जाएगा, रेसिप्रोकल में आ जाएगा। तो K dash equal to क्या हो जाएगा, ये तो एज it is रखोगे आप 1.5 इंटू 10 की पावर माइनस का 5, क्योंकि इसमें आपने कोई चेंज नहीं किया है। इस रिएक्शन को आपने क्या किया, रिवर्स किया है, तो इसको आप नीचे लेके आ जाओ 4.5 इंटू 10 की पावर माइनस का 10, तो ये कितनी बार जाएगा, 3 टाइम्स जाएगा, और ये ऊपर जाएगा तो 10 की पावर 5। तो ये के डैश क्या हो जाएगा, के डैश हो जाएगा 10 की पावर 5 अपॉन 3। तो इसको आप लिख सकते हो 3.33 इंटू 10 की पावर 4। देखो ऐसा ऑप्शन कहाँ पे दे रखे है, 3 into 10 की पावर 5 तो आ ही नहीं सकता, इनमें माइनस में है, तो ये होगा 3.0 इंटू 10 की पावर 4। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखो बच्चों, this is the next question. For the reactant, for the reaction N2 plus O2 से 2NO, the equilibrium constant is K1, then equilibrium constant K2 for this reaction, what is K for the reaction? यानी इस रिएक्शन का आपको K calculate करना है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कैलकुलेट करना है। तो सिंपल सी बात है, इन दोनों रिएक्शन से आप ये रिएक्शन कैसे ऑब्टेन करोगे? तो देखो पहली रिएक्शन लिख लो, N2 plus O2 से 2NO, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे रखा है K1। Second reaction है 2NO plus O2 से 2NO2, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या दे रखा है K2। अब इस रिएक्शन का आपको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या करना है, ऑब्टेन करना है। तो ये रिएक्शन कौन सी होगी, NO2 half N2 plus O2, ये आपको कैलकुलेट करना है। तो देखो क्या करोगे, आपको इधर NO2 चाहिए, तो आपको जो सेकंड इक्वेशन, ये इक्वेशन फर्स्ट है, ये इक्वेशन सेकंड है। तो देखो सेकंड इक्वेशन को आपको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा। तो ये जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट K2 है वो भी क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल के इक्वल हो जाएगा। फिर इधर आपको क्या चाहिए, 1/2 N2, तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, आपको रिवर्स करना पड़ेगा। फिर 1/2 से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और then after ये इक्वेशन आ जाएगी। तो क्या करोगे आप, दोनों रिएक्शन को आप रिवर्स कर लो, 2NO से N2 plus O2, तो अब इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाएगा, 1/K1। Second reaction को भी आप रिवर्स करो, 2NO2 से 2NO plus O2, ये 1 अपॉन क्या हो जाएगा, K2 हो जाएगा। ठीक है, अब देखो 2NO से 2NO cancel out हो जाएगा। ठीक है, और नेक्स्ट आप क्या करोगे, इन दोनों को ऐड कर दो, इसको आप किससे मल्टीप्लाई करोगे, 1/2 से मल्टीप्लाई करोगे, ये कैंसिल आउट हो गया, ये 1/2, और जिस कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करते हो वो इसकी पावर में चला जाता है। और इसको भी क्या करना पड़ेगा, 1/2 N2 लाना है, तो इसको भी 1/2 से मल्टीप्लाई करोगे, 1/2 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी इसकी पावर में चला जाएगा। तो अब आपके पास फाइनल रिएक्शन आपको प्राप्त हो जाएगी। तो फाइनल रिएक्शन क्या होगी, NO2 इधर हाफ N2 और इन दोनों को आप ऐड करोगे तो प्लस का O2, तो इसका K dash क्या आ जाएगा, इन दोनों को जब दो रिएक्शन को जोड़ते हो तो उनको इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आपस में किसके इक्वल हो जाते हैं, मल्टीप्लाई के बराबर हो जाते हैं। तो 1 upon K1 into 1 upon K2 की पावर एक साथ 1/2। तो देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन में दे रखा है, ऐसा फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है, तो फोर्थ ऑप्शन is correct. ठीक है बच्चों, next question, on doubling P and V with constant temperature the equilibrium constant will be, यानी स्थिर ताप पे प्रेशर तथा वॉल्यूम को दोगुना करने पर साम्यावस्था स्थिरांक क्या होगा। तो देखो आपको मैं बता दूं इंफॉर्मेशन के लिए, एक तो होता है इक्विलिब्रियम और एक होता है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। तो देखो इक्विलिब्रियम क्या होता है, जो सिर्फ इक्विलिब्रियम पे डिफाइन होगा, इक्विलिब्रियम और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के इक्विलिब्रियम, इसमें केपी और केसी दोनों इंक्लूड है। देखो इक्विलिब्रियम किस किस से अफेक्टेड होता है, इक्विलिब्रियम टेम्परेचर से भी अफेक्टेड होगा, कंसंट्रेशन भी से भी अफेक्टेड होगा, प्रेशर से भी अफेक्टेड होगा, लेकिन कैटालिस्ट से अफेक्टेड नहीं होगा। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होगा, टेम्परेचर से अनअफेक्टेड होगा, कंसंट्रेशन से भी, सॉरी टेम्परेचर से क्या होगा, अफेक्टेड होगा। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट सिर्फ और सिर्फ किससे होगा, टेम्परेचर से अफेक्टेड होगा, कंसंट्रेशन से नहीं होगा, प्रेशर से नहीं होगा, कैटालिस्ट से नहीं होगा, वॉल्यूम से भी अफेक्टेड नहीं होगा। तो कुछ भी चेंज कर दो, कंसंट्रेशन में चेंज कर दो, प्रेशर में कर दो, कैटालिस्ट में कर दो, वॉल्यूम में चेंज कर दो, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू में कोई चेंज नहीं होगा। तो only and only equilibrium constant किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। चाहे प्रेशर और वॉल्यूम को आप कितना ही इंक्रीज कर दो, डिक्रीज कर दो, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू में कोई चेंज नहीं होगा। जबकि इक्विलिब्रियम ये ली चैटेलियर प्रिंसिपल के अंदर इनके इफेक्ट है, टेम्परेचर का इफेक्ट, कंसंट्रेशन का, प्रेशर का, कैटालिस्ट का, वॉल्यूम का, इनर्ट गैसों का है। तो आपको क्वेश्चन के अंदर क्या दे रखा है, अगर प्रेशर और वॉल्यूम को डबल कर दिया जाए कांस्टेंट टेम्परेचर पे तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे कोई चेंज नहीं होगा, तो रिमेन कांस्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। At temperature T a compound AB2 dissociate according to the reaction. ये आपको रिएक्शन दे रखी है with a degree of dissociation है x which is small compared with unity, यानी x की वैल्यू क्या है, एक से बहुत कम है। The expression for Kp in terms of x and the total pressure P। तो देखो इसको आप डेराइव करते हैं, 2AB2 से 2AB plus B2, ये एक्सप्रेशन हो गया, इसको अपन डेराइव करते हैं। माना कि t बराबर 0 टाइम पे रिएक्शन स्टार्ट होती है तो मैं इसकी कुछ भी मोल अज्यूम कर लूँ, इसके 2 मोल अज्यूम कर लूँ, 2 मोल होंगे, प्रोडक्ट के मोल क्या होंगे 0 और 0। एट इक्विलिब्रियम पे मैं मानता हूँ 2 माइनस का 2x dissociate होगी, तो इसकी कितने बनेंगे 2x और इसके कितने बनेंगे x मोल का फॉर्मेशन होगा। तो टोटल मोल कितने हो जाएंगे, total mole at equilibrium, total mole at equilibrium, तो टोटल मोल कितने हो जाएंगे, इन सबको ऐड कर लो आप, तो टोटल मोल हो जाएंगे 2 प्लस का x। तो अब आप निकालो मोल फ्रैक्शन, तो मोल फ्रैक्शन क्या होती है, कंपोनेंट के मोल अपॉन टोटल मोल। तो कंपोनेंट क्या है AB2, तो इसके मोल कितने हो जाएंगे 2 माइनस का 2x upon 2 plus x, इस कंपोनेंट के 2x 2 plus x, x 2 plus x, ये इनके सबकी मोल फ्रैक्शन होगी। अब पार्शियल प्रेशर आप कैसे निकालते हो, तो पार्शियल प्रेशर निकालोगे आप P से मल्टीप्लाई कर दो तो 2 माइनस का 2x upon 2 plus x into P, और ये हो जाएगा 2x upon 2 plus x into P, और ये x upon 2 plus x into P। ये इन सबका पार्शियल प्रेशर निकाल लिया। तो KP कैसे निकालोगे आप, तो KP मैंने बताया था आपको, प्रोडक्ट का पार्शियल प्रेशर अपॉन रिएक्टेंट का पार्शियल प्रेशर। तो KP product क्या है, PAB की पार्शियल प्रेशर का स्क्वायर, क्यों कोएफिशिएंट 2 है, इंटू P B2 upon नीचे क्या आएगा PAB2 के पार्शियल प्रेशर का स्क्वायर। ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो तो KP equal to क्या हो जाएगा, इसका पार्शियल प्रेशर क्या है PAB का, 2x upon 2 plus x into P, तो ये हो जाएगा 2x upon 2 plus x into P का स्क्वायर। PB2 का पार्शियल प्रेशर क्या हो जाएगा x P upon 2 plus x, और नीचे क्या आएगा 2 माइनस का 2x upon 2 plus x into P का स्क्वायर। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लो तो देखो नीचे 2 प्लस एक्स का स्क्वायर आएगा, यहाँ भी देखो 2 प्लस एक्स का स्क्वायर आ रहा है, इधर भी p का स्क्वायर आएगा, इधर भी p का स्क्वायर आएगा, तो मैं इसको कैंसिल आउट कर रहा हूँ। अब ऊपर क्या लिखना है, 2x का स्क्वायर क्या होगा Kp equal to 4 x का स्क्वायर इंटू एक्स और है तो 4x cube into P upon क्या आएगा P upon 2 plus x, और यहाँ क्या आएगा 2 माइनस का 2x, 2 minus 2x का स्क्वायर। अब देखो ऊपर आ रहा है 4x p, 4x का क्यूब इंटू पी, नीचे 2 माइनस का 2x। यहाँ से आप क्या कर लोगे 2 कॉमन ले लोगे, जैसे 2 कॉमन ले लोगे तो बाहर क्या आ जाएगा 4 आएगा। तो इसको मैं यहाँ पे सिंप्लीफाई कर देता हूँ, Kp is equal to 4x cube into P, 2 बाहर आएगा तो यहाँ पे 4 1 माइनस का x का स्क्वायर 2 प्लस एक्स। देखो 4 से 4 क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा। देखो क्वेश्चन में एक वैल्यू दे रखी है कि डिग्री ऑफ डिसोसिएशन x है उसकी वैल्यू 1 से बहुत ही कम है, तो इसको आप क्या कर सकते हो नेग्लिजिबल कर सकते हो। 1 माइनस एक्स है वो लगभग किसके बराबर हो जाएगा 1 के बराबर हो जाएगा, और 2 प्लस एक्स ये किसके इक्वल हो जाएगा 2 के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि x की वैल्यू बहुत ही कम है। तो देखो Kp equal to क्या आ जाएगा, Kp equal to x cube into P upon 2, ये Kp की वैल्यू आ जाएगी। तो आप क्वेश्चन को देखो ये वैल्यू कौन से ऑप्शन में आ रही है, x cube P by 2 first option, तो फर्स्ट ऑप्शन is correct. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
A 1 m solution of glucose reach dissociation equilibrium according to the equation given below. ये आपको इक्वेशन दे रखी है और इस इक्वेशन पे आपको ग्लूकोज की कंसंट्रेशन 1 m दे रखी है। What is the concentration of HCHO at equilibrium if equilibrium constant दे रखा है 6 × 10 की पावर 22। तो देखो इक्विलिब्रियम पे आपको इसकी कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है। किसकी कंसंट्रेशन कैलकुलेट करनी है? HCHO की। तो equilibrium constant Kc is equal to क्या होगा, ऊपर ग्लूकोज की कंसंट्रेशन यानी प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन, ये सबको पता है, अपॉन फॉर्मल्डिहाइड की कंसंट्रेशन का की पावर 6। अब देखो Kc की वैल्यू आपको दे रखी है 6 × 10 की पावर 22 और ग्लूकोज की कंसंट्रेशन दे रखी है आपको 1 अपॉन HCHO की पावर 6। इसको आप इधर साइड में लेके आओ, HCHO की कंसंट्रेशन आपको कैलकुलेट करनी है 1 अपॉन 6 × 10 की पावर 22 की पावर 1 अपॉन 6। इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, 10 की पावर 22 ऊपर आएगा, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो HCHO की कंसंट्रेशन ऊपर 10/6, 10 अपॉन 6 इंटू 10 की पावर माइनस का 21। तो इसको आपको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, 21 की जगह आपको करना पड़ेगा 23। तो इसको अगेन लिखो आप 10 अपॉन 6 इंटू 10 की पावर माइनस का 23 की पावर 1 अपॉन 6। तो ये लगभग कितना आ जाएगा, 10 की पावर माइनस 4 की इक्वल आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करोगे तो 10 की पावर माइनस 4 और इसकी 10/6 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1 पॉइंट कुछ कुछ हो जाएगी। तो fourth option is correct. Next question 10 number question, ammonium hydrogen sulphide ammonia और H2S में क्या होती है, डिसोसिएट होती है। In the above reaction if the pressure at equilibrium and at 300 kelvin is 100 atm then what will be the equilibrium constant. Kp आपको कैलकुलेट करना है। तो we know that Kp is equal to क्या होता है, partial pressure of product. Kp is equal to क्या होगा, partial pressure of product PH2S upon partial pressure of reactant. तो रिएक्टेंट क्या है, सॉलिड है, तो उसका पार्शियल प्रेशर क्या होगा, 1 होगा। तो अब इस साइड आप रिएक्शन लिख लो, तो रिएक्शन क्या है, अमोनियम हाइड्रोजन सल्फाइड से ammonia gas plus H2S gas. ठीक है, सॉलिड का कोई पार्शियल प्रेशर होता नहीं है, तो माना कि इसका पार्शियल प्रेशर क्या है, A है, इनका 0 0 है। बाद में इसका एट इक्विलिब्रियम पे क्या हो जाएगा, 0, इसका A और इसका A। तो टोटल पार्शियल प्रेशर क्या होगा, P total is equal to, इसका पार्शियल प्रेशर 0, इसका A और A क्या हो जाएगा, 2A, और 2A किसके बराबर है, टोटल प्रेशर आपको क्वेश्चन में दे रखा है 300 केल्विन पे 100 atm, तो ये किसके इक्वल होगा, 100 atm के इक्वल। तो A बराबर कितना हो जाएगा, 50, यानी इसका पार्शियल प्रेशर भी 50 है और इसका पार्शियल प्रेशर भी कितना है, 50 है। अब इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो आप, तो Kp equal to क्या होगा, 50 इंटू 50, तो कितना हो जाएगा, 2500 ATM का स्क्वायर, क्योंकि इसकी भी यूनिट ATM और इसकी भी यूनिट ATM। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, फर्स्ट ऑप्शन is correct. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Calculate the partial pressure of carbon monoxide from the following. निम्नलिखित में से कार्बन मोनोऑक्साइड के आंशिक दाब की आपको कैलकुलेशन करनी है। तो इस रिएक्शन को देखो, कैल्शियम कार्बोनेट को डिकम्पोज किया कैल्शियम ऑक्साइड प्लस CO2 में, तो इसका Kp आप अगर लिखना चाहो तो Kp equal to किसके इक्वल होगा, ये दोनों तो सॉलिड है तो उनका पार्शियल प्रेशर क्या होगा, 1 होगा। तो Kp किसके इक्वल होगा, PCO2 के इक्वल होगा। और ये Kp की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, 8 इंटू 10 की पावर माइनस का 2। सेकेंड रिएक्शन को देखो, CO के अंदर कन्वर्ट हो रही है, तो इसका पार्शियल प्रेशर Kp क्या हो जाएगा इस रिएक्शन का, Kp equal to PCO का स्क्वायर अपॉन PCO2, और इसका Kp आपको दे रखा है 2, और CO2 का आपने पार्शियल प्रेशर निकाले 8 इंटू 10 की पावर माइनस 2, तो PCO का square equal to 2 into 8 into 10 की पावर माइनस का 2, तो 16 इंटू 10 की पावर माइनस का 2। इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो PCO root of 16 into 10 की पावर माइनस का 2, तो ये आ जाएगा 4 इंटू 10 की पावर माइनस का 1, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी 0.4 ATM। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन में है, सेकेंड ऑप्शन में है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर कितना आ रहा है, 0.4 ATM आ रहा है।
Next question, a systematic plot of ln K equilibrium versus inverse of temperature for reaction is shown below. देखो एक ग्राफ आपको प्लॉट किया है और जो ग्राफ किसके बीच में, ln के इक्विलिब्रियम और 1/t के बीच में ग्राफ प्लॉट किया गया है। तो एक इक्विलिब्रियम में एक इक्वेशन होती है, point of equation K equilibrium equal to AE minus का delta H upon RT। Delta H क्या है, यहाँ पे हीट ऑफ रिएक्शन है। दोनों साइड आप लॉग ले लो तो ln K equilibrium equal to ln A minus का delta H upon RT, ये इक्वेशन आ गई आपके पास। अब देखो डेल्टा H की वैल्यू अगर नेगेटिव है तो रिएक्शन क्या होगा, एक्सोथर्मिक। अगर डेल्टा H की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है, तो रिएक्शन क्या होगी, एंडो। तो इस केस में तो होगी एंडोथर्मिक रिएक्शन, इस केस में होगी एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अब आप वैल्यू पुट करो तो पहले मैं नेगेटिव वैल्यू पुट कर लेता हूं, तो ln K equilibrium equal to ln A, delta H की वैल्यू माइनस पुट करो तो माइनस यहाँ पे पुट करोगे एक माइनस पहले से, तो माइनस माइनस क्या हो गया, plus delta H upon RT। अब देखो ग्राफ प्लॉट करोगे आप ln के इक्विलिब्रियम और 1/t के बीच में, तो ग्राफ प्लॉट करोगे तो ये क्या हो जाएगा, y बराबर c plus mx। तो x axis पे आपने क्या ले रखा है, 1/t, तो स्लोप क्या हो जाएगा, डेल्टा h upon r, और स्लोप क्या होगा, पॉजिटिव, ऊपर की तरफ जाएगा। तो अब देखो क्वेश्चन की तरफ आप जो ग्राफ है वो ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, it means ये किस टाइप की रिएक्शन है, डेल्टा एच की वैल्यू आपने क्या ली, डेल्टा एच की वैल्यू आपने नेगेटिव ली, तब जाके यहाँ पे पॉजिटिव आया, तो स्लोप ऊपर की तरफ जाएगा, तो रिएक्शन कौन सी होगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी। एंडोथर्मिक रिएक्शन के केस में क्या होगा, यहाँ डेल्टा एच की वैल्यू पॉजिटिव लोगे तो माइनस पहले से माइनस प्लस माइनस हो गया, तो ग्राफ कहाँ की ओर जाएगा, इस केस के अंदर ग्राफ क्या आएगा, ln के इक्विलिब्रियम और 1/t के बीच में ग्राफ प्लॉट करें तो ग्राफ नीचे की तरफ मूव होगा। तो इस केस में ये रिएक्शन क्या होगी, एक्सोथर्मिक, और ये क्या होगी, सॉरी ये होगी एंडोथर्मिक और ये होगी एक्सोथर्मिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the concentration of OH minus ion in the reaction, ठीक है, यानी OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन दे रखी है जो डिक्रीज हो रही 1/4 टाइम्स से, then equilibrium concentration of Fe3+ will increase by.
अब देखो इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखो आप, और मैंने अभी आपको बताया था कि equilibrium constant only and only किससे अफेक्टेड होता है, टेम्परेचर से होता है, कंसंट्रेशन अफेक्टेड नहीं होगा। तो देखो ऊपर प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन Fe+3 ion की कंसंट्रेशन, OH- आयन की कंसंट्रेशन का क्यूब, क्योंकि कोएफिशिएंट क्या है 3 दे रखा है, नीचे Fe plus FeOH3 की कंसंट्रेशन। अब देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि अगर OH- आयन की कंसंट्रेशन 1/4 टाइम से डिक्रीज की है, यानी कि इस OH- आयन की कंसंट्रेशन क्या है 1/4 से डिक्रीज की है, इस इक्विलिब्रियम कांस्टेंट में कोई चेंज नहीं होना चाहिए। तो बताओ Fe+3 ion की कंसंट्रेशन क्या होगी? तो Fe+3 ion की कंसंट्रेशन, ये सिंपल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, 1/4। अब कंसंट्रेशन आप क्या पुट करोगे, 1/4 OH- आयन की कंसंट्रेशन, जो न्यू कंसंट्रेशन है का क्यूब अपॉन FeOH3 का होल थ्राइज, इसका क्यूब कितना होगा 1/64। तो देखो इसकी कंसंट्रेशन को कितना करना पड़ेगा कि ये 1/64 को कैंसिल आउट कर दे, तो इसकी कंसंट्रेशन क्या होगी 64 होगी, इसकी कंसंट्रेशन 64 होगी, तभी ये इससे कैंसिल आउट होगा और के इक्विलिब्रियम पे कोई चेंज नहीं होगा। और के इक्विलिब्रियम पे होना भी नहीं चाहिए चेंज, क्योंकि के equilibrium only and only किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर से। तो देखो कौन सा होगा, 64 times. First option is correct. Next question, in the manufacturing of ammonia by Haber process. देखो हैबर प्रोसेस से अमोनिया का फॉर्मेशन होता है, which would give maximum yield, किसमें आपको मैक्सिमम यील्ड ऑब्टेन होगी। तो देखो रिएक्शन में एनर्जी क्या हो रही है, रिलीज हो रही है, it means ये रिएक्शन क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और ली चैटेलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग जो टेम्परेचर का इफेक्ट है उसमें आपने क्या पढ़ा होगा, अगर एंडोथर्मिक रिएक्शन है और आप टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। और अगर एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। लेकिन क्वेश्चन में क्या दे रखा है आपको, पूछिए मैक्सिमम यील्ड, यानी रिएक्शन किस डायरेक्शन में जानी चाहिए, फॉरवर्ड डायरेक्शन में जानी चाहिए। फॉरवर्ड डायरेक्शन के लिए क्या क्या कंडीशंस होंगी, पहले तो आप टेम्परेचर का इफेक्ट देख लो, टेम्परेचर कम होगा कि ज्यादा होगा। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन में टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन फॉरवर्ड बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी, तो इससे तो आपकी यील्ड क्या होगी, कम होगी। यील्ड ज्यादा कब होगी, जब आप टेम्परेचर कम करोगे तब जाके रिएक्शन क्या होगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव करोगे। तो टेम्परेचर तो क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, ठीक है। अब कंसंट्रेशन का इफेक्ट देख लेते हैं अपन।
जब रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन आप इंक्रीज करोगे तब जाके रिएक्शन किस डायरेक्शन में फ्लो होगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन क्या होनी चाहिए, जो रिएक्टेंट है उनकी कंसंट्रेशन क्या होनी चाहिए, इंक्रीज होनी चाहिए, तभी रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। अपने को फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही ले जानी है क्योंकि आपको ज्यादा से ज्यादा इसमें यील्ड चाहिए। अगला इफेक्ट ऑफ प्रेशर, प्रेशर का क्या इफेक्ट होगा? देखो यहाँ पे नंबर ऑफ गैसियस मोल कितने हैं, नंबर ऑफ गैसियस मोल है यहाँ पे 4 और यहाँ पे नंबर ऑफ गैसियस मोल कितने हैं, 2। तो देखो प्रेशर आप इंक्रीज करते हो तो रिएक्शन उस डायरेक्शन में जाती है जिधर नंबर ऑफ गैसियस मोल क्या हो, कम हो। तो देखो 4 से 2 की ओर रिएक्शन क्या होगी, मूव करेगी, क्योंकि इधर नंबर ऑफ गैसियस मोल क्या हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं। तो रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही ले जानी है तो आपको प्रेशर क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। प्रेशर इंक्रीज करोगे तभी ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगी। तो प्रेशर भी ज्यादा होगा, टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन क्या करनी पड़ेगी, इंक्रीज करनी पड़ेगी। तो देखो ऐसा कौन से ऑप्शन में दे रखा है, high temperature, high pressure and high concentration of reactant. Temperature तो कम रखना, हाई टेम्परेचर ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। Low temperature and high pressure, इसमें रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन नहीं दे रखी है, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड ऑप्शन is सही। Fourth option low temperature low pressure, pressure तो आपको क्या चाहिए, हाई चाहिए। Third option is correct. Next question, for the equilibrium 2NO2 से N2O4। देखो इधर अगर प्रोडक्ट के साइड अगर आपको एनर्जी दे रखी है तो रिएक्शन क्या होगी, एक्सोथर्मिक होगी। अगर रिएक्टेंट की साइड आपको अगर एनर्जी दी होती तो एनर्जी क्या हो रही है, रिएक्टेंट अब्जॉर्ब कर रहा है, और एनर्जी जब अब्जॉर्ब करता है तो वो होगी एंडोथर्मिक रिएक्शन। तो देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, इंक्रीज इन टेम्परेचर। अभी मैंने बताया था लास्ट क्वेश्चन में, टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में जाएगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में, बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगी तो किसका फॉर्मेशन सबसे ज्यादा होगा, NO2 का फॉर्मेशन ज्यादा होगा। तो favour the formation of N2O4, ये तो गलत है। Favour the decomposition of N2O4, N2O4 decompose करके क्या बनाएगा, NO2 बनाएगा। It mean second option सही है, पहला ऑप्शन गलत है, सेकंड ऑप्शन सही है। Not alter the equilibrium, equilibrium में चेंज होगा। स्टॉप the reaction, ये भी, इससे तो कोई मतलब ही नहीं है। तो ये दोनों ऑप्शन क्या होंगे, गलत होगी। तो second option is correct. Next question, तो क्वेश्चन नंबर 16 है, 1 mole of a compound AB देखो compound AB react with 1 mole of compound CD, दोनों का आपको क्या दे रखा है, 1 1 मोल दे रखा है, और ये आपस में रिएक्ट करके AD और CB का फॉर्मेशन करेंगे। When equilibrium had been established is found to be that 3/4 mole each of reactant AB and CD had been convert to AD and CB. There is no change in the equilibrium for the reaction. तो आप हिंदी में भी इस क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, इन दोनों के 1 1 मोल ले रखे हैं और जब इक्विलिब्रियम प्राप्त होता है आपको तब इनके AD और CB के 3/4 मोल बनेंगे। तो इस रिएक्शन को मैं लिख लेता हूं, AB plus CD से AD plus CB का फॉर्मेशन होगा। अब देखो इसके अंदर T बराबर 0 टाइम पे इनिशियल जो मोल दे रखे हैं AB और CD के 1 1 है और इसके 0 0। एट इक्विलिब्रियम पे 1 माइनस एक्स 1 माइनस एक्स और ये इक्विलिब्रियम पे 3/4 और 3/4 अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपको गिवन है। तो यहाँ x की वैल्यू क्या होगी, 3/4, तो 1 माइनस का 3/4 कितना हो गया 1/4, 1 माइनस का 3/4 ये हो गया 1/4। तो ये AB और CD की कंसंट्रेशन है एट इक्विलिब्रियम पे। तो देखो केसी आपसे पूछा तो केसी क्या होगा, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन, तो प्रोडक्ट कितना है 3/4 इंटू 3/4 अपॉन कितना आएगा 1/4 इंटू 1/4। तो देखो 4 से 4 क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, 3 इंटू 3 कितना हो जाएगा 9। तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केसी की वैल्यू क्या आएगी, 9 आएगी। तो fourth option is correct. Next question, pure ammonia is placed in a vessel at temperature where is its dissociate constant K is appreciable at equilibrium. शुद्ध अमोनिया एक पात्र में उस ताप पर रखी गई है जिस पर इसका वियोजन स्थिरांक के पर्याप्त है, तब साम्य पर क्या होगा। तो देखो साम्य पर मैंने बताया था इक्विलिब्रियम जो कांस्टेंट है केपी, ऑप्शन से देखो KP does not change significantly with pressure, यानी केपी और KC, KP and KC only and only किस पे डिपेंड होंगे, टेम्परेचर। टेम्परेचर चेंज करोगे तो ये चेंज होंगे, अगर टेम्परेचर चेंज नहीं करोगे तो ये चेंज नहीं होगी। तो सिर्फ और सिर्फ ये किस टेम्परेचर पे डिपेंड करते हैं, ना प्रेशर पे करते हैं, ना वॉल्यूम पे करते हैं, ना कंसंट्रेशन पे करते हैं, ना इफेक्ट ऑफ कैटालिस्ट पे करते हैं, ना इनर्ट गैसों के इफेक्ट पे डिपेंड करते हैं। तो पहला ऑप्शन क्या हो गया, सही हो गया, KP does not change significantly with pressure, alpha does not change with pressure. Alpha pressure में चेंज करोगे तो अल्फा चेंज होगा, तो इसमें डज not they रखा है तो सेकंड गलत। Concentration of ammonia does not change with pressure, pressure में चेंज करोगे तो अमोनिया की कंसंट्रेशन भी क्या होगी, चेंज होगी। Concentration of H2 is less than that of N2, H2 की कंसंट्रेशन तो ज्यादा होगी, तो पहला ऑप्शन is correct. देखो बच्चों next question, for which of the following reaction, काफी अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल भी है, Kp is equal to Kc। तो आपको एक रिलेशन बताया था क्लास के अंदर, Kp is equal to Kc RT की पावर डेल्टा एन, और यहाँ पे डेल्टा एन क्या है, डेल्टा एन है mole of gaseous product minus mole of gaseous reactant, mole of gaseous product minus mole of gaseous reactant, ये डेल्टा एन की वैल्यू। तो इसमें दे रखा है केपी केसी के बराबर कब होगा, तो बताओ केपी केसी के बराबर कब हो सकता है, जब डेल्टा एन की वैल्यू क्या होगी, डेल्टा एन की वैल्यू जीरो होगी, तब जाके क्या होगा, केपी केसी के बराबर होगा। तो देखो इसमें डेल्टा एन की वैल्यू क्या होगी, प्रोडक्ट के गैसियस मोल कितने हैं 3, रिएक्टेंट का कितना है 2, 3 माइनस 2 कितना हो गया 1। इसके अंदर रिएक्टेंट के गैसियस मोल कितने हैं 4, प्रोडक्ट के कितने हैं 2, तो इसमें डेल्टा एन की वैल्यू क्या जीरो के बराबर आएगी, नहीं आएगी, तो डेल्टा एन की वैल्यू क्या होगी, माइनस का 2। इसके अंदर देखो डेल्टा एन की वैल्यू क्या है, मोल ऑफ गैसियस प्रोडक्ट 2 और रिएक्टेंट के भी 2, 2 माइनस 2 क्या हो गया 0, तो डेल्टा एन की वैल्यू क्या होगी 0। N2O4 से 2NO2, इसमें डेल्टा एन की वैल्यू क्या होगी, 2 माइनस का 1 कितना होगा 1। तो आपको तो डेल्टा एन की वैल्यू 0 ऑब्टेन करनी, तभी केपी किसके बराबर होगा, केसी के। तो third option is correct. Next question की ओर बढ़ते हैं। The percentage yield of ammonia, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। As a function of time in the reaction, ये रिएक्शन दे रखी है, delta H zero, delta H zero it means exothermic reaction, और एक्सोथर्मिक रिएक्शन आपको पता है टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो बैकवर्ड डायरेक्शन में जाती है और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कम होता है, यानी यील्ड आपको कम मिलेगी। ये ग्राफ आपको दे रखा है T1 temperature पे। अब T2 temperature आपको इंक्रीज करना है, तो देखो क्या होगा, जैसे जैसे रिएक्शन स्टार्ट होगी तो रिएक्शन की रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो इनिशियली क्या होगा कि जो यील्ड है वो इंक्रीज होगी, बाद में धीरे धीरे देखो क्या दे रखा है, T2 T1 से ज्यादा दे रखा है। तो यहां तक तो क्या होगा, जब इनिशियल टेम्परेचर होगा तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो देखो यील्ड क्या होगी, ज्यादा होगी। उसके बाद में क्या, टेम्परेचर बहुत ज्यादा इंक्रीज कर दिया, टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन किस डायरेक्शन जाएगी, ये बैकवर्ड डायरेक्शन जाएगी, तो यील्ड धीरे धीरे आपको क्या होती जाएगी, कम मिलती जाएगी। तो देखो ज्यादा टेम्परेचर करोगे तो यील्ड देखो धीरे धीरे क्या हो रही है, कम हो रही है, क्योंकि T2 क्या है, ज्यादा है किससे, T1 से। तो T2 पे यील्ड आपको कम होगी और T1 पे यील्ड क्या मिलेगी, ज्यादा मिलेगी। तो ऐसा कौन सा ग्राफ दे रखा है, ऐसा फर्स्ट तो सवाल ही नहीं बराबर हो जाए। सेकंड में देखो पहले थोड़ी सी ज्यादा है T1 से, उसके बाद में देखो क्या है T2 की, T2 temperature पे यील्ड क्या होगी, कम होगी। तो second option is correct. Next question 20 number question, in a chemical reaction, ये केमिकल रिएक्शन आपको दे रखी है, the initial concentration of B was 1.5 times of concentration A, यानी कि initial concentration of B, B की जो कंसंट्रेशन है वो A से कितने टाइम्स ज्यादा है, 1.5 टाइम्स। तो जो B की कंसंट्रेशन है वो 1.5 टाइम्स ज्यादा है किससे, A से। तो आप A की कंसंट्रेशन को कुछ अज्यूम कर लो, मैं X मान लेता हूं, आप कुछ और मान लेना। तो देखो इसकी रिएक्शन मैं लिख लेता हूं, A plus 2B से इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के 2C plus D। Okay, अब देखो आप इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। इसकी कंसंट्रेशन क्या है, X, इसकी कंसंट्रेशन में क्या लूंगा, तो B की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी in form of X, 1.5x, तो इसकी कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी 1.5x, और प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी 0 और 0। ये तो T बराबर इनिशियल कंसंट्रेशन है 0 टाइम पे। एट इक्विलिब्रियम पे क्या होगा, ये x minus का a हो जाएगी, ये 1.5 x minus का 2a हो जाएगी। अगर इसका एक मोल डिसोसिएट होगा तो इसके 2 मोल डिसोसिएट होंगे और इसके 2 मोल का फॉर्मेशन होगा और डी के एक मोल का फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ माइनस का 2a इसलिए क्या है क्योंकि कोफिशिएंट क्या है 2a, और यहाँ पर 2a और यहाँ पर a। यहाँ तक आपने कर लिया। अब क्वेश्चन को पढ़ो आप। But the equilibrium concentration of A and B were found to be equal. A और B की कंसंट्रेशन क्या दे रखी है क्वेश्चन के अंदर, इक्वल दे रखी है A और B की कंसंट्रेशन। तो इन दोनों को मैं क्या कर लेता हूं, इक्वल कर लेता हूं। तो x minus का a is equal to 1.5 x minus का 2a। तो एक ही फॉर्म में आप x की वैल्यू निकाल लो, तो इसको आप इधर लेके आओगे तो a, x को इधर लेके जाओ तो 1.5 x minus का x, तो ये हो जाएगा 0.5 x। ठीक है, तो a की वैल्यू क्या हो जाएगी 0.5 x। अब a की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो आप, तो x minus का 0.5 x यहाँ 1.5x minus का 2 इंटू 0.5x, तो यहाँ पे कितना बचेगा 0.5x ए की वैल्यू। यहाँ पे क्या आएगा 2 इंटू 0.5 क्या हो गया 1, तो 1.5 में से 1 माइनस करोगे तो 0.5x। यहाँ पे 2a है तो यहाँ पे क्या 2a, तो a की वैल्यू क्या है 0.5x, तो ये क्या हो जाएगी x रह जाएगी और ये क्या हो जाएगी 0.5x। अब आपसे क्या पूछा है क्वेश्चन के अंदर, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा है k, तो k की वैल्यू क्या होगी, तो आप k लिख सकते हो यहाँ पे C की कंसंट्रेशन का स्क्वायर D की कंसंट्रेशन अपॉन क्या होगा A की कंसंट्रेशन और B की कंसंट्रेशन का स्क्वायर। तो देखो C की कंसंट्रेशन क्या है, तो C की कंसंट्रेशन क्या है x, तो ये हो जाएगा x का स्क्वायर। D की कंसंट्रेशन क्या है 0.5x, तो यहाँ पे मैं पुट कर दूंगा 0.5x। नीचे A की कंसंट्रेशन कितनी दे रखी है 0.5x और B की कंसंट्रेशन क्या दे रखी है 0.5x का स्क्वायर, तो 0.5, इसको आप थोड़ा नीचे पुट कर लेते हैं, जगह नहीं है इसलिए। तो k is equal to x का स्क्वायर इंटू 0.5x, A की कंसंट्रेशन क्या है 0.5, तो 0.5x into 0.5x का स्क्वायर है, तो इसको 2 टाइम्स लिख लो आप। तो देखो x का क्यूब है, तो x का क्यूब इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, 0.5 से 0.5 कैंसिल आउट होगा, पॉइंट हटाओगे तो ऊपर कितना आएगा 100 आएगा, और 100 में 5 इंटू 5 25, 25 का 100 में आप डिवाइड करोगे तो लगभग कितना जाएगा 4 टाइम्स जाएगा। तो देखो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू क्या आएगी 4 आएगी। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं अपन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन is काफी अच्छा question, the degree of dissociation of 0.1 m HCN solution is 0.00 0.01%, its ionization constant would be. देखो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन आपको दे रखा है 0.01%, वीक एसिड है जिसकी कंसंट्रेशन दे रखी है 0.1, तो H plus ion की कंसंट्रेशन आपको दे रखी है 0.1 is obtained from HCN। और अल्फा कितना दे रखा है, अल्फा दे रखा है 0.01 अपॉन 100, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 10 की पावर माइनस का 4। तो आयोनाइजेशन कांस्टेंट क्या होगा, Ka Equal to C alpha square upon 1 minus alpha. देखो अल्फा की वैल्यू बहुत ही कम है, 10 की पावर माइनस का 4 है, जो एक से बहुत ही कम है। तो 1 माइनस अल्फा की वैल्यू अगर एक से बहुत कम होती है तो 1 माइनस अल्फा को आप किसके बराबर लेते हो, 1 के बराबर लेते हो। तो Ka equal to क्या आएगा, सी दे रखा है आपको 0.1, अल्फा दे रखी है 10 की पावर माइनस का 4 का स्क्वायर, तो ये आएगा 10 की पावर माइनस का 9। तो ऐसा कौन से ऑप्शन में है, ऐसा फोर्थ ऑप्शन में, तो fourth option is correct. Next question, the pH of 0.1 molar solution of the acid HQ, the value of the ionization constant K, यानी आपको pH दे रखी है और Ka की वैल्यू आपसे पूछी है और कंसंट्रेशन दे रखी है 0.1 मोलर, यानी H plus N की कंसंट्रेशन कितनी दे रखी है, 0.1 मोलर दे रखी है, pH आपको 3 दे रखी है, तो H plus N की कंसंट्रेशन क्या होगी, 10 की पावर माइनस का 3। आपको पूछा डिसोसिएशन कांस्टेंट क्या होगा, dissociation constant Ka equal to होता है C alpha square upon 1 minus का अल्फा। और अल्फा की वैल्यू आप कैसे निकालोगे, यहां से H plus N की कंसंट्रेशन आई है तो H plus N की कंसंट्रेशन क्या होगी, C alpha, और ये कितनी देर की है, 10 की पावर माइनस का 3 इक्वल टू 0.1 अल्फा। पॉइंट को हटाओगे तो नीचे क्या आएगा 10, 10 को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो अल्फा की वैल्यू क्या आएगी, 10 की पावर माइनस का 2, जो ये कम ही है अल्फा की वैल्यू 1 से, तो Ka equal to C दे रखा आपको 0.1 और अल्फा की वैल्यू क्या आई है आपके पास 10 की पावर माइनस 2 का स्क्वायर, तो Ka equal to क्या हो जाएगा 0.1 इंटू 10 की पावर माइनस का 4, पॉइंट हटाओ तो नीचे आएगा 10, तो ये हो जाएगा 10 की पावर माइनस का 5। तो Ka की वैल्यू क्या होगी, 10 की पावर माइनस का 5, तो 1 इंटू 10 की power minus 5। Third option is correct. Next question की ओर बढ़ते हैं। तो देखो बच्चों next question, the conjugated acid of H2PO4 minus, इसका कॉन्जुगेटेड एसिड आपको निकालना है। तो देखो कॉन्जुगेटेड एसिड और कॉन्जुगेटेड बेस आपने देखे होंगे, इसमें H plus N और OH माइनस एन रिलीज होता है, तो क्या क्या आपको ऑब्टेन होता है। तो देखो कोई भी स्पीसीज दे रखी है इसमें अगर आप एक H plus ion add करते हो तो ये कॉन्जुगेटेड एसिड मिलेगा, और एक H plus ion release करते हो तो कॉन्जुगेटेड बेस ऑब्टेन होगा। ओके, तो देखो ये स्पीसीज आपको दे रखी है, तो इसमें आप क्या करोगे, H plus ion add करोगे, तो इस स्पीसीज में आप क्या करोगे, एक H plus ion add करोगे तो आपको क्या मिलेगा, कॉन्जुगेटेड एसिड। तो कॉन्जुगेटेड एसिड क्या होगा, H3PO4, this is the conjugated acid. तो क्या होगा, H3PO4, first option is correct. Next question की ओर बढ़ते हैं। In which of the following solvent will AgBr have the higher solubility. ये देखो AgBr है, AgCl है, बेरियम सल्फेट है, ये स्प्रिंगली सोल्यूबल सॉल्ट है जिनकी सोल्युबिलिटी बहुत ही कम होती है, इसलिए अपन सोल्युबिलिटी एंड सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट पढ़ते हैं। अब देखो इसकी सोल्युबिलिटी सबसे मैक्सिमम किस में होगी, तो देखो सोल्युबिलिटी के लिए आपको याद रखना है common ion effect. Common ion effect जब किसी भी क्वेश्चन में हो जाता है तो उस केस में सोल्युबिलिटी बाकी केस से क्या होगी, कम होगी। तो इसमें कॉमन आयन इफेक्ट है, Br minus ion क्या है, कॉमन आयन है, इस वजह से इसकी सोल्युबिलिटी क्या होगी, कम होगी। सेकंड ऑप्शन में देखो इसके अंदर क्या होगा, जैसे AgBr NH4 के साथ, NH4OH के साथ रिएक्शन करेगा तो कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर लेगा, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन कर लेगा। इस केस के अंदर AgBr की इसमें सोल्युबिलिटी सबसे ज्यादा होगी क्योंकि आसानी से कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर लेगा। तो AgBr easily क्या होगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड में डिजोल्व होके कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर लेगा, तो सबसे ज्यादा सोल्युबिलिटी इसमें होगी। और अगर ऑप्शन में ये नहीं दिया होता तो आप किस में लिखते, प्योर वाटर के अंदर, लेकिन अभी तो क्या है 10⁻³ M ammonium hydroxide है, तो इसमें सोल्युबिलिटी सबसे ज्यादा होगी, उसके बाद में वाटर में होगी, बाकी इन दोनों में क्या होगी, सेम होगी, क्योंकि दोनों की कंसंट्रेशन आपको क्या दे रखी है, सेम दे रखी है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड ऑप्शन is correct. चलो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 25, the solubility of AgCl with solubility product. ये आपको सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट दे रखा है, is in 0.1 m NaCl solution would be, यानी AgCl की आपको सोल्युबिलिटी निकालनी है। तो सिल्वर क्लोराइड को आप आयनाइज करो तो Ag plus plus Cl minus, ठीक है, इसकी सोल्युबिलिटी मैं S मान लेता हूं, आफ्टर the reaction इसकी जीरो हो जाएगी, इसकी S और इसकी S। इसमें आपने क्या किया है, NaCl को मिलाया है, NaCl को मिलाते ही देखो क्लोराइड आयन क्या हो जाएगा, यहाँ पे कॉमन आयन हो जाएगा। NaCl Na plus और Cl minus ion में क्या होगा, आयनाइज होगा। इसकी कंसंट्रेशन में C मान लेता हूं, तो आफ्टर the reaction दोनों की भी क्या होगी, C। तो ये देखो कॉमन आयन है यहाँ पे, तो कंसंट्रेशन क्या होगी, जब इसको इसके अंदर मिक्स करोगे तो ये S plus C हो जाएगा और ये C plus S हो जाएगा। अब देखो इसका KSP लिखते हैं, तो KSP क्या होगा, सेचुरेशन स्टेट में आयंस की जो आयनिक कंसंट्रेशन का जो मल्टीप्लिकेशन है वो किसके इक्वल होगा, KSP के इक्वल होगा। तो इसकी कंसंट्रेशन S है और इसकी क्या है, S plus C है। इन दोनों का आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा S square plus SC। अब मैंने आपको बताया कि जो AgCl है ये स्प्रिंगली सोल्यूबल सॉल्ट है, जिनकी सोल्युबिलिटी बहुत ही कम होती है एक से, यानी इनकी सोल्युबिलिटी मोस्टली क्या लेते हैं, 10 की पावर माइनस का 2m या इससे भी कम लेते हैं। तो S का स्क्वायर है वो SC से बहुत ही कम हो जाएगा। तो आप KSP equal to क्या लिख सकते हो, KSP equal to S into C। तो S बराबर क्या हो जाएगा, KSP upon C। तो KSP कितना दे रखा है, 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस का 10, तो ये 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस का 10 अपॉन कंसंट्रेशन क्या दे रखी है, 0.1। तो ये हो जाएगी कंसंट्रेशन 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस का 9 m। जब आप NaCl को इसके अंदर मिक्स कर देते हो तो सोल्युबिलिटी S क्या हो जाएगी, 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस का 9। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, third option is correct. Next question की ओर बढ़ते हैं। हाँ, the solubility product of barium sulphate, ये बेरियम सल्फेट का आपको क्या दे रखा है, KSP। What would be the concentration of H2SO4 necessary to precipitate BaSO4 from a solution of 0.01 m barium plus 2 ion। तो देखो बेरियम सल्फेट का आपको क्या दे रखा है, सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट दे रखा है, और इसकी कंसंट्रेशन आपसे क्या पूछिए और बेरियम आयन की कंसंट्रेशन आपको दे रखी है। तो जब प्रिसिपिटेट होता है, देखो तीन कंडीशन होती हैं, KSP अगर ज्यादा होता है KIP से, KIP होता है आयनिक प्रोडक्ट, KSP होता है सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट। अगर KSP की वैल्यू KIP से ज्यादा होती है, इस केस में क्या होता है, अनसेचुरेशन की स्टेट होती है, अनसेचुरेटेड स्टेट। और KSP की वैल्यू इक्वल होती है किसके, KIP की, तो ये स्टेट होती है सेचुरेटेड स्टेट।
और अगर KIP की वैल्यू ज्यादा होगी किससे, KSP से, तो ये होती है सुपर सेचुरेटेड स्टेट। क्या होगी, सुपर सेचुरेटेड स्टेट होगी, और इसी स्टेट में क्या होगा, PPT का फॉर्मेशन होगा। ठीक है, तो देखो KSP बराबर है किसकी, KIP की, तो सेचुरेशन स्टेट होगी, और KIP की वैल्यू जैसे ही ज्यादा होना स्टार्ट हो जाएगी किससे, KSP से, उस केस में PPT का फॉर्मेशन होगा। तो इस केस में क्या होगा, PPT का फॉर्मेशन स्टार्ट होगा। तो क्वेश्चन में दे रखा है कि PPT का फॉर्मेशन जब स्टार्ट हो तब आपको क्या है, H2SO4 की कंसंट्रेशन आपको क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। तो बेरियम सल्फेट, तो इसका KSP क्या होगा, Ba+2 की कंसंट्रेशन, SO4- की कंसंट्रेशन। KSP देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, KSP दे रखा है आपको 1 × 10 की पावर माइनस का 9 is equal to barium +2 की कंसंट्रेशन दे रखी है 0.01 और सल्फेट आयन की कंसंट्रेशन आपको कैलकुलेट करनी है। तो देखो इसको सिंप्लीफाई करोगे आप तो पॉइंट हटाओगे तो नीचे कितना आएगा 100, 100 को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो सल्फेट आयन की कंसंट्रेशन आपके पास कितनी हो जाएगी, 10 की पावर माइनस का 7 m हो जाएगी। तो H2SO4 की कंसंट्रेशन क्या होगी, तो H2SO4 की कंसंट्रेशन क्या होगी, 10 की पावर माइनस का 7 m, क्योंकि सल्फेट की कंसंट्रेशन ये है तो H2SO4 की भी क्या होगी, ये होगी। तो थर्ड ऑप्शन is correct. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 27 नंबर क्वेश्चन है, the correct relation between hydrolysis constant Kh and degree of hydrolysis H for the following equilibrium. तो इसके लिए डिग्री ऑफ हाइड्रोलाइसिस आपको H calculate करना है, और ये आपको किस टाइप का सोल्ट लगता है। सोल्ट हाइड्रोलाइसिस चार टाइप के होते हैं। पहला स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना सोल्ट, जिसका सोल्ट हाइड्रोलाइसिस नहीं होता है। सेकंड है वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से बना सोल्ट, उसका केटानिक हाइड्रोलाइसिस होता है जिसकी पीएच 7 से कम होगी और एसिडिक नेचर होगी। थर्ड है वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना सोल्ट जो एनानिक हाइड्रोलाइसिस होता है और उसकी पीएच 7 से ज्यादा होगी। और फोर्थ वीक एसिड और वीक बेस से बने सोल्ट का सोल्ट हाइड्रोलाइसिस जिसकी पीएच अप्रोक्सीमेटली 7 होगी। अब देखो जो थर्ड प्रकार का सोल्ट हाइड्रोलाइसिस मैंने बताया था, क्या बताया था, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, जिसका क्या होगा, एनानिक हाइड्रोलाइसिस होगा। तो देखो एनानिक हाइड्रोलाइसिस होगा, तो देखो ये एनानिक हाइड्रोलाइसिस है, ये आपने पढ़ा होगा। किसमें किसका फॉर्मेशन हो रहा है, OH का फॉर्मेशन हो रहा है। It means की नेचर क्या होगी, बेसिक नेचर होगी। बेसिक नेचर होगी तो पीएच इस सोल्ट की क्या होगी, 7 से ज्यादा होगी। तो चलो इसको अपन डेराइव कर लेते हैं थोड़ा सा।
तो ये थर्ड प्रकार का सॉल्ट मैंने बताया था, वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस। तो this is the weak acid and strong base से मिलकर बना सॉल्ट है। इसका हाइड्रोलाइसिस करते हैं H2 की प्रेजेंस में, H2 बहुत एक्सेस में लेते हैं, तो क्या बनेगा, acetic acid plus sodium hydroxide. ठीक है, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है तो ये कंप्लीटली क्या होगा, डिसोसिएट होगा। तो इसको आप क्या करो, कंप्लीटली डिसोसिएट कर दो। तो कंप्लीटली डिसोसिएट होगा तो acetate ion plus Na plus ion plus H2O से बनेगा एसिडिक एसिड प्लस NaOH को क्या लिखोगे, Na plus plus OH minus है। तो देखो Na plus N दोनों साइड है, तो इसको आप कैंसिल आउट कर सकते हो। देखो इसको मैंने डिसोसिएट नहीं किया, क्यों नहीं किया, क्योंकि ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है। वीक एसिड और वीक बेस है वो वीक इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है, जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है जो कंप्लीटली क्या होगा, डिसोसिएट होगा। तो देखो अब क्या होगा, क्या बचा आपके पास, इधर एसिटेट आयन प्लस H2O से क्या होगा, acidic acid plus OH minus है। देखो OH माइनस आयन का फॉर्मेशन हो रहा है तो बेसिक नेचर होगी, pH 7 से ज्यादा होगी। इसकी कंसंट्रेशन में C ले लेता हूं, ये एक्सेस में है, इनकी 0 0 होगी इनिशियल, एट इक्विलिब्रियम पे इसकी क्या होगी, C minus का CH, ये एक्सेस में है, इसकी कंसंट्रेशन क्या होगी CH, इसकी CH। तो इसका हाइड्रोलाइसिस कांस्टेंट KH क्या होगा, KH होगा प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन CH into CH और नीचे क्या आएगा C minus का CH, तो CH square upon क्या आएगा 1 माइनस का H। देखो H की वैल्यू 1 से बहुत कम होती है, तो इसको आप क्या कर सकते हो, नेग्लिफाई कर सकते हो। तो KH equal to क्या आएगा, CH square. तो KH equal to आएगा CH square, तो H equal to क्या होगा, रूट KH upon C। लेकिन ऐसा तो ऑप्शन आपको नहीं दे रखे है, तो आप एक इसमें रिलेशन और होता है KH KW, और देखो K लोगे या फिर KB लोगे, तो जो वीक होता है उसका आप डिसोसिएशन कांस्टेंट लोगे। तो वीक क्या है इसके अंदर, एसिडिक एसिड वीक बेस है, सॉरी वीक एसिड है, तो यहाँ पे आप क्या लोगे, Ke लोगे। तो KH बराबर क्या होता है, KW upon KA। ऐसा बच्चों आपको क्लास के अंदर सोल्व करके बताया होगा। तो ये KH की वैल्यू यहाँ पे पुट करोगे तो आपके पास degree of hydrolysis H equal to क्या हो जाएगा, KW upon KA into C। ये है H degree of hydrolysis. तो देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन में आ रहा है, सेकंड ऑप्शन में आ रहा है, तो सेकंड ऑप्शन is correct.
Next question 28 number question है, in a saturated solution of the sparingly soluble strong electrolyte AgIO3 silver iodide, molecular mass दे रखा 283, the equilibrium which set. देखो ये दे रखा आपको, इसको आयनाइज कर रखा है Ag plus और I3O- में। तो देखो इस क्वेश्चन को आप पढ़ोगे तो आपसे क्या पूछा गया है, इस क्वेश्चन में पूछ रखा है 100 ml के अंदर सिल्वर आयोडाइड का कंसंट्रेशन क्या होगा। तो सबसे पहले तो आप क्या निकालोगे, इसके अंदर सोल्युबिलिटी निकालोगे। तो इसकी सोल्युबिलिटी क्या होगी, KSP लिखो सबसे पहले। KSP क्या होगा, AB type का इलेक्ट्रोलाइट है तो KSP equal to S का स्क्वायर, KSP equal to S का स्क्वायर, तो S बराबर क्या होगा, रूट ऑफ KSP। तो इसकी आप सोल्युबिलिटी निकालोगे तो ये कितनी आएगी, रूट ऑफ KSP। KSP की वैल्यू क्या है, 1.0 इंटू 10 की पावर माइनस का 8, तो ये कितनी हो जाएगी 10 की पावर माइनस का 4। ये सोल्युबिलिटी 10 की पावर माइनस 4 मोल पर लीटर में। तो सोल्युबिलिटी किस में आएगी, S आएगी आपकी मोल पर लीटर में, 10 की पावर माइनस का 4 मोल पर लीटर, यानी कि 1 लीटर, 1 लीटर बराबर कितना होता है 1000 ml। तो 1000 ml के अंदर सोल्युबिलिटी कितनी है, 10 की पावर माइनस का 4 मोल। तो 1 ml में कितनी होगी सोल्युबिलिटी, 10 की पावर माइनस का 4 अपॉन 1000। तो 100 ml में कितनी होगी, 10 की पावर माइनस 4 अपॉन 1000 इंटू 100, तो ये 10 की पावर माइनस का 5, 10 की पावर माइनस 5 मोल पर 100 ml के अंदर आ गई आपके पास। आपसे वेट पूछे तो इसका वेट कितना होता है, तो मोल कितने आ गई आपके पास, 10 की पावर माइनस का 5। तो मोल बराबर क्या होता है, वेट अपॉन मोलिकुलर वेट, और मोलिकुलर वेट क्या है 283 इक्वल टू 10 की पावर माइनस का 5, तो वेट आ जाएगा 283 इंटू 10 की पावर माइनस का 5 ग्राम। अब देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसको सेट कर लो आप। तो ये आपके पास क्या है, ये वैल्यू आ गई 283 इंटू 10 की पावर माइनस 5। इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो सेकंड ऑप्शन आ जाएगा 2.83 इंटू 10 की पावर माइनस का 3 ग्राम। ठीक है बच्चों, next question is 29। Solid barium nitrate is gradually dissolved in a 1.0 into 10 की पावर माइनस का 4 m sodium carbonate solution. At what concentration of barium plus 2 will a precipitate begins to start? KSP of barium carbonate. Barium carbonate का क्या दे रखा आपको, Ksp दे रखा है और बेरियम नाइट्रेट क्या कर रहे हैं, इसमें धीरे धीरे डिजोल्व कर रहे हैं। तो बेरियम +2 आयन की किस सांद्रता पर एक अवक्षेप बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो अवक्षेप के केस में आप क्या करोगे, क्या होता है Ksp equal to KIP। यह सेचुरेशन स्टेट में जब प्रिसिपिटेट बनना स्टार्ट होता है तो आप क्या लिखोगे, KIP equal to, अगर बेरियम कार्बोनेट की मैं बात करूं तो बेरियम +2 की कंसंट्रेशन और कार्बोनेट आयन की कंसंट्रेशन, और इसका Ksp क्या दे रखा है 5.1 इंटू 10 की पावर माइनस का 9 is equal to barium +2 की कंसंट्रेशन आपको कैलकुलेट करनी है, किस कंसंट्रेशन पे इसका प्रिसिपिटेट होना स्टार्ट हो जाता है। कार्बोनेट आयन की कंसंट्रेशन आप यहां से कैलकुलेट कर लोगे तो कितना आएगा, जो इसकी वैल्यू वही कार्बोनेट आयन की कंसंट्रेशन होगी 10 की पावर माइनस का 4, 1.0 इंटू 10 की पावर माइनस का 4। तो बेरियम +2 की कंसंट्रेशन क्या होगी, 5.1 इंटू 10 की पावर माइनस का 9 अपॉन 10 की पावर माइनस का 4। तो ये कितना बचेगा, 10 की पावर माइनस का 5। तो 5 इंटू 10 की पावर माइनस 5, ये क्या हो जाएगी, बेरियम +2 की कंसंट्रेशन हो जाएगी और इस कंसंट्रेशन पे प्रिसिपिटेट बनना स्टार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, at 25 degree Celsius the solubility product of magnesium hydroxide is 1.0 into 10 की पावर माइनस का 11 एट which pH। Question को आप अच्छे से पढ़ो। Mg +2 ion जब प्रिसिपिटेट होना स्टार्ट हो जाता है in form of magnesium hydroxide form a solution of 0.01 m magnesium +2 ion. Okay, तो किस कंसंट्रेशन पे, किस pH concentration पे Mg +2 ion का प्रिसिपिटेशन स्टार्ट हो जाता है? तो देखो Ksp आपको क्या दे रखा है, Ksp of magnesium hydroxide 1.0 into 10 की पावर माइनस का 11, ठीक है। MgOH2 का होल ट्वाइस को आप आयनाइज करोगे तो Mg +2 plus 2 OH minus ion की कंसंट्रेशन आएगी। तो Ksp दे रखा है तो इसका Ksp आप लिख लो, Ksp आएगा Mg +2 ion की कंसंट्रेशन और OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन का स्क्वायर है। तो देखो Ksp कितना दे रखा है आपको, Ksp दे रखा है 10 की पावर माइनस का 11, 1.0 को आप ना लिखे तो सही रहेगा। यह है 0.001 को क्या लिखोगे, 10 की पावर माइनस का 3 OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन का स्क्वायर। इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो ये 10 की पावर माइनस का 8 आएगा, उधर रूट लोगे तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन क्या आएगी, 10 की पावर माइनस का 4, 10 की पावर -4। अगर OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन 10 की पावर -4 है तो POH कितना होगा? 4। तो POH कितना हो गया? 4। और एट 25 डिग्री सेल्सियस पे pH plus POH दोनों का जो एडिशन है वो किसके बराबर होता है? 14 के बराबर। तो pH कितना हो जाएगा? 10, यानी pH equal to 10 पे ये क्या होगा? प्रिसिपिटेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो third option is correct. Next question देखो बच्चों, A precipitate of silver iodide is formed when equal volume of the following are mixed KSP of AgCl, यानी कि किस कंसंट्रेशन पे ये प्रिसिपिटेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो KIP की वैल्यू ज्यादा होगी फॉर PPT, KIP की वैल्यू ज्यादा होगी किससे? KSP से। इस केस में क्या होगा? PPT का होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप क्या निकालो? KIP की वैल्यू निकाल लो सबके लिए। KSP की वैल्यू तो आपको क्वेश्चन में क्या है? गिवन है, कितनी है? KSP दे रखा आपको 10 की पावर माइनस का 10। इससे अगर KIP की वैल्यू ज्यादा होगी तो PPT की वैल्यू प्रिसिपिटेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो ये कंसंट्रेशन है Ag plus और ये कंसंट्रेशन है Cl minus है। तो KIP equal to Ag plus N की कंसंट्रेशन क्या होगी? 10 की पावर -4, यहाँ से आप पुट कर सकते हो 10 की पावर -4 इंटू Cl minus N की 10 की पावर -7, ये कितना हो जाएगा? 10 की पावर माइनस का 11। तो देखो KIP क्या हो गया? लेस देन हो गया किससे? KSP से। तो इसमें PPT का फॉर्मेशन नहीं होगा, क्योंकि PPT का फॉर्मेशन कब होगा? जब KIP ज्यादा होगा किससे? KSP से। सेकेंड ऑप्शन पुट करते हैं अपन, KIP equal to, देखो Ag plus N की कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस का 5 इंटू 10 की पावर -6, ये Cl minus N की, तो इसमें भी PPT का फॉर्मेशन नहीं होगा क्योंकि इसमें भी KIP की वैल्यू लेस देन किससे होगी? KSP से। थर्ड ऑप्शन देखो आप, इसमें KIP equal to क्या होगा? 10 की पावर माइनस का 5 इंटू 10 की पावर माइनस का 4 इक्वल टू 10 की पावर माइनस का 9। तो देखो इस केस में क्या होगा? KIP ज्यादा होगा किससे? KSP से। तो इस थर्ड ऑप्शन के अंदर क्या होगा? प्रिसिपिटेशन का फॉर्मेशन हो जाएगा। Next question, what is the pH of the resulting solution when equal volume of 0.1 m NaOH and 0.01 m HCl को मिक्स कर देते हो? तो देखो दोनों क्या है, एक तो है बेस, एक है एसिड, इन दोनों को मिक्स करोगे तो pH क्या होगी?
तो H plus ion की कंसंट्रेशन क्या आएगी, 0.01। OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन क्या आएगी, 0.1 m। इन दोनों को आप मिक्स करना है, दोनों की इक्वल वॉल्यूम लेनी है, दोनों को मिक्स करोगे आप तो क्या आएगा, वॉल्यूम क्या दोनों की सेम। तो देखो किसके मोलरिटी और मोल ज़्यादा है, बेस की मोल ज़्यादा है, एसिड की मोल कम है, तो आप OH माइनस आयन की आपके पास कंसंट्रेशन आएगी। तो वो क्या कंसंट्रेशन आएगी, आप दोनों का एन फैक्टर 1 है तो 0.1 mv minus का 0.01 mv upon 2V। तो यहाँ से OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन आपके पास आ जाएगी। ठीक है, तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन आप यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हो। तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन क्या होगी, कंसंट्रेशन आप फाइंड करोगे तो ये आ जाएगी 0.09 V upon 2V। तो V से V क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, तो ये आ जाएगी 4.5 इंटू 10 की पावर माइनस का 2। OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन आ जाएगी तो POH आ जाएगी, तो POH आप डायरेक्ट निकाल सकते हो 2 माइनस का log 10 base 4.5। तो 2 माइनस log 10 base 4 की वैल्यू 0.6 होती है, log 10 base 5 की वैल्यू 0.7 होती है, इनके बीच की ले लो आप तो 0.65। तो POH कितनी होगी, 2 में से 0.65 माइनस करोगे तो 1.35 आ जाएगी। तो POH आ गई, तो pH कितनी होगी, 14 माइनस का 1.35, तो ये आ जाएगी 12.65। तो कौन सा ऑप्शन होगा, first option is correct. Next question, question number 33, when 10 ml of 0.1 m acetic acid, जिसका pK आपको 5 दे रखा है, titrate with 10 ml of 0.1 m ammonia solution. देखो ये भी वीक बेस है और ये वीक एसिड है, इन दोनों को मिक्स किया गया है, दोनों की कंसंट्रेशन सेम है तो सोल्ट का फॉर्मेशन हो गया। The equivalence point occurs at pH। तो देखो इसमें pH का फॉर्मूला क्या होगा, वीक एसिड और वीक बेस जब आपस में मिलते हैं तो सोल्ट का फॉर्मेशन होता है, और उस टाइप के सोल्ट की pH क्या होगी, 7 प्लस 1/2 pKa minus 1/2 pKb। देखो इसमें जो pH है वो कंसंट्रेशन पे डिपेंड नहीं करती, और pKa और pKb दोनों की वैल्यू क्या दे रखी है, सेम दे रखी है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, क्योंकि इसकी वैल्यू भी 5 है, इसकी वैल्यू भी 5 है, तो pH किसके इक्वल हो जाएगी, 7 के इक्वल हो जाएगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, third option is correct. Next question, 40 ml of 0.1 m ammonia solution जो मिक्स किया है 20 ml 0.1 HCl solution के साथ। What is the pH of mixture, mixture की pH क्या होगी? तो देखो अमोनिया प्लस HCl, तो ये सोल्ट का फॉर्मेशन करेगी अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। तो इसकी कंसंट्रेशन क्या दे रखी है 40, इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये 4 आएगा, 4 मिलीमोल आएंगे, और इसके कितने मिलीमोल आएंगे 2 मिलीमोल, इसके क्या हो जाएंगे 0। आफ्टर the reaction क्या होगा, इसके 2 मोल डिसोसिएट होंगे क्योंकि ये सबसे कम मोल है, तो 4 में से 2 माइनस करोगे तो 2, इसके 0 और इसके 2 मोल। तो ये किस टाइप का सॉल्यूशन बन गया, ये बफर सॉल्यूशन बन गया। और बफर सॉल्यूशन की पीएच कैसे निकालोगे, किस टाइप का बफर, एसिडिक या बेसिक, बेसिक बफर मिल गया। तो पीओएच निकालोगे, पीओएच बराबर pKb plus log 10 base salt upon base. तो सॉल्ट और बेस दोनों की कंसंट्रेशन क्या है, 2 2 है, ये कंसंट्रेशन सेम है तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे। लॉग 10 बेस 1 की वैल्यू क्या होगी, 0 होगी। तो पीओएच किसके बराबर होगा, पीकेबी। पीकेबी क्या है 4.74, तो पीओएच बराबर क्या है 4.74 है, तो पीएच इक्वल टू क्या होगा, 14 में से माइनस कर दो, 14 माइनस का 4.74, तो ये कितना आ जाएगा 9.26। तो इसकी पीएच क्या आ जाएगी 9.26। Third option is correct. Next question, हाँ तो इस सॉल्यूशन की आपको पीएच निकालनी है। एक सॉल्यूशन है जिसकी पीएच, ए सॉल्यूशन है जिसकी पीएच कितनी दे रखी है आपको 3, तो इसके H plus ion की कंसंट्रेशन क्या होगी 10 की पावर माइनस का 3। और दूसरा सॉल्यूशन है B जिसकी पीएच कितनी दे रखी है 2, तो H plus ion की कंसंट्रेशन क्या होगी 10 की पावर माइनस का 2। इन दोनों को मिक्स करने के बाद में H plus ion की कंसंट्रेशन क्या होगी, तो दोनों को मिक्स कर लो, तो ये 10 की पावर माइनस का 3 प्लस 10 की पावर माइनस का 2, इनमें से 10 की पावर माइनस 2 कॉमन ले लो आप, तो क्या आएगा 0.1 प्लस 1, तो ये आ जाएगा 1.1 इंटू 10 की पावर माइनस का 2। तो पीएच क्या आएगी, तो पीएच इक्वल टू क्या होगा, सीधा लिख रहा हूँ 2 माइनस का लॉग 10 बेस 1.1, तो ये क्या हो जाएगी 1.1 की वैल्यू बहुत कम होगी, तो 2 माइनस का 0.1 ले लो आप, तो ये हो जाएगी 1.9 के अप्रोक्सीमेटली। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सेकंड ऑप्शन is correct. काफी आसान आसान क्वेश्चन है ये, पीएच के मेथड वाले क्वेश्चन सब आपको करवा रखे हैं।
Next question, the pH of a buffer solution containing 25 ml of 1 m sodium acetate, 25 ml of 1 m acidic acid, buffer solution बन रहा है और will be appreciably affected by 5 ml of, यानी कि किसकी 5 ml को मिलाने पर इसके बफर विलयन की pH में चेंज होगा। तो देखो बफर विलयन की pH क्या होगी, pH बराबर pKa plus log 10 base salt upon base. तो देखो pKa तो क्या होगा, वीक एसिड का फिक्स होगा। अब pH कब चेंज हो सकती है, जब सॉल्ट और बेस की कंसंट्रेशन में चेंज किया जाए। तो देखो सॉल्ट तो कहीं दे नहीं रखा है, सिर्फ बेस की कंसंट्रेशन में चेंज होगा, इसकी कंसंट्रेशन में चेंज होगा तभी क्या होगी आपकी pH change हो जाएगी। तो देखो फर्स्ट ऑप्शन में क्या 1 m acidic acid दे रखा है और सेकंड ऑप्शन दे रखा है 5 m acidic acid, लेकिन कंसंट्रेशन किसकी ज़्यादा होगी, क्योंकि इसकी कंसंट्रेशन 5 m दे रखी है और 5 ml से प्रभावित होगी, तो इसकी कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, 5 × 5 25 मिलीमोल हो जाएंगी। तो यहाँ पे जितनी कंसंट्रेशन चेंज होगी pH में चेंज उतना ही ज़्यादा होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, second option is correct. pH of HCl, HCl में देखो H plus N की कंसंट्रेशन आपको दे रखी है 10 की पावर माइनस का 12 है, और वाटर से H plus N की कंसंट्रेशन क्या आएगी, H plus N की कंसंट्रेशन फ्रॉम वेयर वाटर कितनी है, 10 की पावर माइनस का 7। तो टोटल H plus N कितने होंगे, टोटल H plus N 10 की पावर माइनस 7 प्लस 10 की पावर माइनस का 12 है। तो देखो ये वैल्यू बहुत ही कम है, 10 की पावर माइनस 7 है, वो बहुत ज़्यादा है किससे, 10 की पावर माइनस का 12 से। कितना गुना ज़्यादा है, 10 की पावर 5 गुना ज़्यादा है, यानी 1 लाख गुना ज़्यादा है। तो इसको आप क्या कर सकते हो, नेग्लिजिबल कर सकते हो। तो H plus N की कंसंट्रेशन कितनी आ जाएगी, 10 की पावर माइनस का 7। तो pH किसके बराबर हो जाएगी, pH 7 के बराबर हो जाएगी। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन होगा, थर्ड ऑप्शन is correct. ठीक है बच्चों, next question is 38। The pH of a solution is increase from 3 to 6। पहले pH कितनी है, 3, तो H plus N की कंसंट्रेशन क्या होगी, 10 की पावर माइनस का 3। फिर pH कितनी होगी, 6, pH 6 होगी, तो H plus N की कंसंट्रेशन क्या होगी, 10 की पावर माइनस का 6 होगी। तो देखो कंसंट्रेशन 10 की पावर माइनस 3 से 10 की पावर माइनस 6 होगी, तो कितने टाइम्स डिक्रीज होगी, तो 10 की पावर 3 टाइम्स क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो 1000 गुना क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो थर्ड ऑप्शन is correct. काफी अच्छे क्वेश्चन है ये।
39, what is the pH of 0.01 m glycine solution? Weak acid है। फ्रॉम ग्लाइसिन K और K2 दोनों की दो डिसोसिएशन कांस्टेंट है, एक तो Ka1 है, दूसरा Ka2 है। तो इसकी आपको pH पूछिए, तो फाइनल K निकाल लो आप, रिजल्टेंट K जो किसके इक्वल होगा, Ka1 into Ka2 के इक्वल होगा। तो Ka1 कितना देर का है, 4.5 इंटू 10 की पावर माइनस का 3 इंटू 1.7 इंटू 10 की पावर माइनस का 10। इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा 10 की पावर माइनस का 13, और इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये अप्रोक्सीमेटली हो जाएगा लगभग 7.6 के लमसम। ये रिजल्टेंट के की वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, अब इसकी कंसंट्रेशन निकालते हैं, तो वीक एसिड की कंसंट्रेशन H plus ion की कंसंट्रेशन क्या होती है, C alpha. अब C और अल्फा गिवन है तो आप इससे H plus ion की कंसंट्रेशन निकाल सकते हो, या रूट के इंटू सी। तो रिजल्टेंट के आपने निकाल लिया, C की कंसंट्रेशन पुट कर दो तो ये हो गया 7.6 इंटू 10 की पावर माइनस का 13 इंटू कंसंट्रेशन क्या है 0.01, तो ये हो जाएगा H plus ion की कंसंट्रेशन 7.6 इंटू 10 की पावर माइनस का 15 का रूट। इसको आप क्या कर सकते हो, सिंप्लीफाई कर सकते हो। तो इसको सिंप्लीफाई करोगे तो 10 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो ये 70.6 76, तो रूट ऑफ 76 इंटू 10 की पावर माइनस का 16 लिख सकता हूँ मैं इसको। तो ये आ जाएगा लगभग 8.2 इंटू 10 की पावर माइनस का 8। अगर H plus ion की कंसंट्रेशन ये दे रखी है तो आप pH क्या आएगी, तो pH क्या आ जाएगी 8 माइनस का log 10 base 8.2, ये 7 से थोड़ी सी ज़्यादा होगी तो 7.2 आपको दे रखी है, तो fourth option is correct. Next question, the correct order of increasing H plus ion की concentration in the following aqueous solution, यानी किसमें H plus ion की कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा होगी। तो देखो चारों को देखो आप, ये है सॉल्ट जो किससे मिलके बना है, sodium hydroxide plus HNO2, तो इसमें क्या है, वीक एसिड है प्लस स्ट्रॉन्ग बेस है, जिसकी हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन जिसमें सबसे कम होती है। NaCl क्या है, न्यूट्रल सॉल्यूशन, जिसकी pH क्या होती है, 7 होती है। ये है 0.01 M H2SO4 solution, फिर H2S। तो सबसे ज़्यादा H plus ion की कंसंट्रेशन किस में होगी, इसके अंदर H2SO4 के अंदर, क्योंकि कंसंट्रेशन तो देखो सबसे सब में सेम है। अब H plus ion सबसे ज़्यादा किस में होंगे, H2SO4 में, उसके बाद में H2S में। लेकिन H2SO4 क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो इसमें number of H plus ion ज़्यादा होंगे। ये H2S weak acid है, तो इसके रिस्पेक्टली इसमें H plus ion क्या होंगे, कम होंगे। बात करते हैं इन दोनों की, तो ये वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना सोल्ट है, ये स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से मिलकर बना सोल्ट है, NaCl plus HCl। तो इसमें H plus ion ज़्यादा होंगे इसके रिस्पेक्टिवली, तो सबसे ज़्यादा तो किसमें होंगे, H2SO4 में, फिर H2S में होंगे, थर्ड NaCl में होंगे, और फोर्थ क्या होंगे, सोडियम नाइट्राइट में होंगे। तो कौन सा ऑप्शन है, H2SO4, H2S, NaCl और NaNO2। Third option is correct. Next question, a solution which is 10 की पावर -3 m each, यानी इन चारों आयंस की आपको कंसंट्रेशन दे रखी है, ये टाइट्रेट विथ 10 की पावर -60 m sulphide ion के साथ इसको टाइट्रेट किया है। KSP value दे रखी है इन चारों की, 10 की पावर माइनस का 15, 10 की पावर माइनस का 23, 10 की पावर माइनस का 20, 10 की पावर माइनस का 54 respectively. Which one will precipitate first? यानी देखो प्रेसिपिटेट के केस में क्या होगा, PPT formation first. किसका पीपीटी फॉर्मेशन फर्स्ट होगा, जिसकी सोल्युबिलिटी सबसे कम होगी, जो सबसे कम सोल्यूबल होगा, जिसकी सोल्युबिलिटी सबसे कम होगी उसके लिए पीपीटी का फॉर्मेशन सबसे पहले होगा। तो देखो सभी AB type के इलेक्ट्रोलाइट है, जितने भी आपको दे रखे हैं ये सब AB type के इलेक्ट्रोलाइट है, और उसके लिए S बराबर क्या होता है, रूट KSP। तो मतलब जिसमें रूट KSP की वैल्यू ज़्यादा होगी उसकी सोल्युबिलिटी ज़्यादा होगी, और उसकी सोल्युबिलिटी ज़्यादा होगी तो प्रेसिपिटेट सबसे लास्ट में बनाएगा, और जिसकी KSP की वैल्यू कम होगी उसकी सोल्युबिलिटी भी क्या होगी, कम होगी, सोल्युबिलिटी कम होगी तो वो सबसे पहले प्रेसिपिटेट बनाएगा। तो देखो KSP की वैल्यू सबसे कम किसके लिए है, KSP की वैल्यू देखो 10 की पावर माइनस का 54 सबसे कम है, तो किसके लिए सबसे कम है, मर्क्यूरिक सल्फाइड के लिए KSP की वैल्यू सबसे कम है। KSP की वैल्यू सबसे कम तो उसके लिए सोल्युबिलिटी सबसे कम, सोल्युबिलिटी जिसकी सबसे कम होगी वो पीपीटी सबसे पहले बनाएगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, थर्ड।
अगला क्वेश्चन टू सॉलिड, देखो ये JEE मेन के अंदर आया हुआ है, JEE 2019। Two solid dissociate as follow, दो ठोस निम्न प्रकार डिसोसिएट हो रहे हैं। ये दो इक्वेशंस आपको दे रखे हैं, इनके लिए KP1 KP2 दे रखे हैं। तो इन रिएक्शंस को मैं लिख लेता हूं। ए सॉलिड से B gas plus C gas, इसका KP1 आपको दे रखा है, गिवन है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरी रिएक्शन में यही लिख देता हूं, डी सॉलिड से C gas plus E gas. माना कि इसका प्रेशर ए मान लेता हूं, सॉलिड है तो कोई प्रेशर होता नहीं, इनिशियल माना 0 0, इसका बाद में प्रेशर क्या हो जाएगा 0, इसका ए और इसका ए। ऐसे ही इसका प्रेशर बी, इसका 0 0 हो जाएगा, बाद में इसका 0, इसका प्रेशर बी और इसका प्रेशर बी। तो टोटल प्रेशर क्या हो जाएगा, पी टोटल इक्वल टू क्या हो जाएगा 2A, और ए बराबर क्या हो जाएगा पी टोटल बाई 2। तो ए की जगह आप क्या पुट करोगे, पी टोटल बाई 2, और पी टोटल को मैं पी ले लेता हूं तो पी बाई 2 हो जाएगा। तो देखो इसका KP क्या होगा, KP1 क्या हो जाएगा, इसका पार्शियल प्रेशर और इसका पार्शियल प्रेशर। इसका पार्शियल प्रेशर क्या है, A into A, A square, और ए की वैल्यू क्या पुट करोगे आप, पी बाई 2, तो पी बाई 2 का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा पी स्क्वायर बाई 4। ऐसे KP2 देखो, इसमें पी टोटल किसके बराबर हो जाएगा, 2B के बराबर, और बी बराबर क्या होगा, पी टोटल बाई 2, और पी टोटल को मैं क्या ले लेता हूँ, पी बाई 2। तो इसका भी KP2 क्या हो जाएगा, KP2 हो जाएगा इसका पार्शियल प्रेशर और इसके पार्शियल प्रेशर का मल्टीप्लिकेशन, तो ये भी हो जाएगा पी स्क्वायर बाई 4, और KP2 की वैल्यू क्या दे रखी है, एक्स, तो इसका प्रेशर क्या हो जाएगा, पी बराबर, सॉरी इसका दे रखा वाई, तो पी बराबर 4y का रूट, तो ये पी कितना हो जाएगा 2 रूट वाई, और ये पी कितना हो जाएगा, KP1 कितना दे रखा है एक्स, तो 4x equal to क्या हो जाएगा पी स्क्वायर, तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा 2 रूट एक्स। तो एक तो इस प्रेशर को और एक इस प्रेशर को आप ऐड करोगे तो कौन सा ऑप्शन आएगा, तो P टोटल कितना हो जाएगा, 2 root x plus 2 root y, इन दोनों को ऐड करोगे तो थर्ड ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। Next question 43, consider the following statement, निम्न कथनों पर विचार करना है आपको। The pH of mixture containing 400 ml of 0.1 m H2SO4 solution, 400 ml 0.1 m NaOH solution will be approximately 1.3। इन दोनों को आप मिक्स करोगे तो इसकी pH क्या 1.3 आएगी। तो आप जब दो सॉल्यूशन को मिक्स करते हो तो फाइनल सॉल्यूशन की pH कैसे कैलकुलेट करते हैं ये आपने अच्छे से कर लिया होगा। तो देखो इसमें आपको सबसे पहले मिली इक्विवेलेंट निकालने पड़ेंगे। तो इसके कितने होंगे, पहले तो इसकी नॉर्मलिटी निकालो, तो इसकी नॉर्मलिटी कितनी होगी, 0.1 इंटू 2, ये 0.2 होगी, इसकी नॉर्मलिटी होगी। इसकी नॉर्मलिटी कैसे फाइंड आउट करोगे, क्योंकि इसकी नॉर्मलिटी और मोलरिटी सेम होंगी 1 0.1, क्योंकि इसका एन फैक्टर कितना है 1, तो इसकी नॉर्मलिटी कितनी हो जाएगी 0.1 n। अब देखो आप 400 400, तो देखो कौन ज्यादा होगा, एसिड ज्यादा होगा, तो H plus N कितना होगा, 0.2 into 400 minus 0.1 into 400 upon नीचे टोटल कितना है 400 प्लस 400 कितना हो गया 800। तो ये कितना हो जाएगा, कैंसिल आउट 80 में से 40 माइनस करोगे तो कितना आएगा 40, यानी 40 अपॉन 800, तो ये आएगा 1 अपॉन 20, जिसको क्या लिख सकते हो आप 0.05। H plus N की कंसंट्रेशन 0.5 है, 0.05, यानी इसको लिख सकते हो 5 इंटू 10 की पावर माइनस का 2, तो pH क्या होगी 2 से कम होगी, 2 माइनस का log 10 base 5, तो ये क्या आ जाएगी अप्रोक्सीमेटली 1.3 के बराबर आ जाएगी। तो पहला option is correct. Second, ionic product of water is temperature dependent, बिल्कुल सही है, क्योंकि Kw की वैल्यू क्या होगी टेम्परेचर पे डिपेंड होगी। एट 25 डिग्री सेल्सियस Kw की वैल्यू क्या होती है 10 की पावर माइनस का 14, 0 डिग्री सेल्सियस पे Kw की वैल्यू क्या होती है 10 की पावर माइनस का 16, और 90 डिग्री सेल्सियस पे Kw की वैल्यू क्या होती है 10 की पावर माइनस का 12 है। तो जैसे जैसे देखो टेम्परेचर में आप चेंज कर रहे हो Kw की वैल्यू भी क्या हो रही है चेंज हो रही है। तो सेकंड ऑप्शन भी क्या होगा, फर्स्ट भी सही है सेकंड भी सही है, आपको सही कथन देखना है। अगला, a monobasic acid with Ka दे रखा है 10 की पावर माइनस 5, pH दे रखी है 5, the degree of dissociation of this acid is 50%। तो देखो के दे रखा आपके पास 10 की पावर माइनस का 5 और pH भी कितनी देर की है 5, तो H plus ion की कंसंट्रेशन कितनी होगी 10 की पावर माइनस का 5 और H plus ion की कंसंट्रेशन आप क्या लेते हो C alpha, और C alpha बराबर भी क्या होगा 10 की पावर माइनस का 5। तो K बराबर क्या होता है वीक एसिड के लिए C alpha square upon 1 minus का अल्फा। C alpha square को आप क्या लिख सकते हो C alpha into alpha upon 1 minus का अल्फा। तो K कितना दे रखा है 10 की पावर माइनस का 5, K कितना दे रखा है 10 की पावर माइनस का 5, C alpha है 10 की पावर माइनस का 5, ये वैल्यू यहाँ पे 10 की power minus 5 into alpha upon 1 minus का अल्फा, ये इससे क्या हो गया कैंसिल आउट, तो 1 minus alpha equal to alpha, तो ये क्या हो जाएगा 2 अल्फा इक्वल टू 1, तो अल्फा इक्वल टू 1/2, तो कितना परसेंट आ जाएगा 50%। It means देखो आप थर्ड ऑप्शन भी क्या है, थर्ड ऑप्शन भी सही है, पहला ऑप्शन भी सही था, दूसरा भी सही था, तीसरा भी सही है। Fourth, Le Chatelier principle is not applicable to common ion effect, बिल्कुल गलत है। ली चैटेलियर प्रिंसिपल है जो कॉमन आयन इफेक्ट पे भी क्या करता है, काम करता है। चलो next question, the pH of 0.01 m ammonium chloride. ये देखो सोल्ट हाइड्रोलाइसिस से अमोनियम क्लोराइड क्या है, सबसे पहले तो सोल्ट का फॉर्मेशन करना आना चाहिए, किससे मिलके बना है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड प्लस HCl, यानी कि weak base plus strong acid. इसकी pH क्या होगी, 7 से कम होगी, तो pH 7 से कम होगी, तो इसका फॉर्मूला आपको क्या बताया था, pH equal to 7 minus का, अब वीक कंपोनेंट कौन सा है, बेस है, तो इसके लिए pKb use करो, 7 माइनस का pKb minus का 1/2 log 10 base C। यहाँ से pH आप फाइंड आउट कर सकते हो, तो pH बराबर क्या होगा, 7 माइनस का 1/2, pKb की वैल्यू कितनी है 5, 10 की पावर माइनस 5 है, तो pKb की वैल्यू क्या होगी 5 minus 1/2 log 10 base C, log 10 base C, C कितना दे रखा है कंसंट्रेशन आपको 0.02, इसको लिख सकते हो 2 इंटू 10 की पावर माइनस का 2। इसको जब आप सोल्व करोगे तो इसकी वैल्यू क्या आएगी माइनस का 1.7, तो pH कितनी होगी 7 माइनस का 2.5 minus minus plus 1/2 into 1.70, इसको इससे कैंसिल आउट करोगे तो 0.65 आएगी। तो pH क्या आएगी, इन दोनों को ऐड कर दो आप, तो 7.65 माइनस का 2.50, तो ये आ जाएगी आपके पास 7.10, अप्रोक्सीमेटली 7 से ज़्यादा होगी। ऐसा तो कोई ऑप्शन में है नहीं, तो कहाँ गड़बड़ कर दिया।
सॉरी यहाँ पे गड़बड़ कर दिया, यहाँ पे कितना आएगा 5.15, 5 से थोड़ी सी ज़्यादा होगी। तो सेकंड ऑप्शन में आ रहा है 5.35, तो सेकंड ऑप्शन is correct. तो आज के पंच का सबसे लास्ट क्वेश्चन है, pH of a saturated solution, pH of a saturated solution of calcium hydroxide is 9, the solubility product of calcium hydroxide. यानी आपको सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट निकालना है। तो देखो आपको क्या दे रखी है, pH दे रखी है, किसकी दे रखी है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये बेसिक है, इसकी pH दे रखी है 9, pOH कितनी होगी, we know that pH plus pOH कितना होता है 14, तो pOH कितना होगा 5, तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन सबको निकालने आती है 10 की पावर -5, कैलकुलेशन फास्ट होनी चाहिए इसके अंदर। OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन है 10 की पावर माइनस का 5। अब देखो इसके अंदर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को आप आयोनाइज करोगे तो ये किस में होगा, कैल्शियम +2 प्लस 2 OH माइनस है। इसकी अगर सोल्युबिलिटी S है तो इसकी क्या होगी 2S, तो OH माइनस आयन की कंसंट्रेशन आपके पास 2S आई और ऑब्टेन कितनी कर रखी है आपने 10 की पावर -5, S बराबर क्या होगा 10 की पावर -5 बाई 2, ये सोल्युबिलिटी आ गई। तो KSP equal to क्या होगा, AB2 type का इलेक्ट्रोलाइट है, this is the AB2 type electrolyte, इसके लिए KSP क्या होगा 4S cube, तो KSP equal to क्या होगा 4, S की वैल्यू कितनी है 10 की पावर माइनस का 5 बाई 2 का क्यूब, तो KSP equal to क्या हो जाएगा 4 इंटू 2 की पावर 3 8 इंटू 10 की पावर माइनस का 15, तो ये आ जाएगा 0.5 इंटू 10 की पावर माइनस का 15। तो देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, 0.5 इंटू 10 की पावर माइनस 15, तो फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है, तो फर्स्ट ऑप्शन is correct. तो देखो ये अपना पंच नंबर 10 हो गया जिसके अंदर Chemical Equilibrium और Ionic Equilibrium थे। तो इसमें देखो मोस्टली क्वेश्चन कहाँ से आता है, मोस्टली पीएच से आता है क्वेश्चन। देखो पीएच कैलकुलेट करते हैं अपन एक वीक एसिड वीक बेस की पीएच, और जितने भी सोल्ट हाइड्रोलाइसिस हैं 4, जिसमें फर्स्ट सोल्ट हाइड्रोलाइसिस है उसकी पीएच का कोई फॉर्मूला है नहीं, बाकी 3 की पीएच के फॉर्मूले हैं। बाद में बफर सॉल्यूशन की पीएच और स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस को मिलाते हैं तो उसकी पीएच कैसे निकालेंगे, या वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस को मिलाते हैं तो उसकी पीएच कैसे निकालेंगे। तो ये पीएच के फॉर्मूले जो दे रखे हैं उनका आप एक कॉपी के अंदर पेज में लिख दो और उनको बार बार रिवाइज करो, क्योंकि कैलकुलेशन अगर आप एग्जाम में करोगे तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। ठीक है बच्चों, तो thank you so much.